Colour code of web sling, आपने देखा होगा जो web Sling होते हैं काफ़ी सारे कलर्स में आते हैं, तो आपसे इंटरव्यूअर पूछ सकता है इन कलर्स का मतलब क्या है। तो अगर कोई web Sling वायलेंट कलर का है तो इसे आप एक टन का लोड उठा सकते हैं, लिफ्ट कर सकते हैं मैक्सिमम। नेक्स्ट है ग्रीन, अगर कोई भी web Sling ग्रीन कलर का है तो उससे आप दो टन का मटेरियल लिफ्ट कर सकते हैं। अगर येलो है तो आप थ्री टन का मटेरियल लिफ्ट कर सकते हैं। अगर ग्रे है तो आप फोर टन तक का मटेरियल लिफ्ट कर सकते हैं। अगर रेड है तो फाइव टन तक का लोड आप लिफ्ट कर सकते हैं। अगर ब्राउन है तो आप सिक्स टन तक का लोड उससे लिफ्ट कर सकते हैं। अगर ब्लू है तो आप एट टन का लोड उससे लिफ्ट कर सकते हैं। और अगर ऑरेंज है तो टेन से ट्वेल्व टन तक आप उससे लिफ्ट कर सकते हैं। तो ये होता है colour Code का मतलब, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Next S W L of web sling, आपसे इंटरव्यूअर पूछ सकता है अगर कोई web Sling है तो उसका safe working load कैसे मालूम करेंगे, कैसे हम जानेंगे कोई web Sling कितना लोड लिफ्ट कर सकता है। तो सबसे पहला एक colour Code, जो कि अभी हमने पीछे वीडियो में देखा था। तो अगर कलर देखते हैं आप तो आपको मालूम हो जाएगा कितना लिफ्ट कर सकते हैं किसी web Sling से colour Code के अकॉर्डिंग। सेकेंड है जो web Sling है उस पर टैग दिया होगा, उसमें लिखा होगा कितना लोड आप लिफ्ट कर सकते हैं, यानी safe working load कितना है, इस पर आपको मेंशन किया जाता है। नेक्स्ट है, आपने देखा होगा जितने web Sling होते हैं सब पे इस तरीके के धागे दिए होते हैं ब्लैक कलर के, तो इनसे भी हम जान सकते हैं कि web Sling का safe working load कितना है। web Sling पे जितने धागे दिए होंगे उतने टन का लोड हम लिफ्ट कर सकते हैं, यानी उतना उसका SWL है। जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हैं यहाँ पे तीन धागे दिए हुए हैं, तो यानी कि इस बेल्ट से, इस web Sling से तीन टन तक का मटेरियल लिफ्ट कर सकते हैं, यानी इसका S W L three ton है। तो जितने धागे दिए होंगे उतने टन तक का लोड हम लिफ्ट कर सकते हैं, इसे हम पता कर सकते हैं।